अजवानी और व्यवार पर सयम रखने की सला है मजाग करने में नाराजगी की परिस्थिती बन सकती है तबियत का ध्यान रखें व्यर्थ दूसरों के विवादों में दखल ना दें रुकरुकर हो रहे कारियों से परिशान रहेंगे पारिवारिक माहोल अनुकूल नहीं होने से तनाव बढ़ सकता है वहान पर खर्चोगा कारे इस्थल पर करमचारियों से परिशान होंगे नए दोस्त बनेंगे मिथुन समय रहते कारियों को पूरा करें काम की अधिकता रहेगी व्यस्त रहें मस्त रहें व्यर्थ चिन्ता ना करें जो हुआ उसमें प्रसन रहें परमात्मा की इच्छा इसी में थी धनलाब संभव है भाईयों का साथ मिलेगा कर्क मन अशांत रहेगा दोपहर के बाद इस्तिर्था आएगी संतान के प्रती सजग रहें पुंजी निवेश से लाब होगा भूमी भवन के अट के मामले आज भी पूरे नहीं हो पाएंगे सिंग व्यापार में लाब के योग बन रही है कोई मैध फोन योज ना बन सकती है वैवाहिक प्रस्ताव सफल होंगे कारे इस्थल पर कर्मशारियों के व्यभार से परिशान होंगे धार में कुरूची में व्रद्धी होगी कन्या आपके चुर्चड़े व्यभार से पुरे घर का माहौल खराब रहेगा आप किसी की भावनाओ को नहीं समझते अपने व्यभार में नर्मी लाएं नहीं तो आप अकेले रह जाएंगे तुला अनुकूल समय का निर्माण हो रहा है मानसिक तनाव से रहात मिलेगी आदम विश्वास में बहुत कमी है कोई भी फैसला आप स्वैम के बल्बूते पर नहीं ले सकते नित्य सूर्य को जल चणाएं विश्चिक समय रहते जरूरी कारे पूर्ण करें विरोधी आपका खुल कर विरोध करेंगे रक्त संबंदित रोग से पीडित रहेंगे भगवान शिव पर बील पत्र और गंगा जल अरपन करें जीवन साथी के साथ समय व्यतीत होगा धनू व्यवार कुशल्टा की तारीफ होगी वस्तराभुशन की प्राप्ती होगी रचनात मकार्यों में रूची बढ़ेगी भाई भैनों से विवात के स्थिती बन सकती है दूसरों की निजी जिन्दिगी में दखल देना बंद करें मकर आकस्मिक धन्खर्च से बजट प्रभावित हो सकता है मन अनुकूल वातावरण में समय व्यतीत होगा वैवाहिक प्रस्ताब निर्णायक होंगे यदि आप खनिश के व्यापार से जुड़े हैं तो समय अनुकूल है कुम्ब पांसिक शांती मिलेगी कारेस्थल पर बदलाव हो सकता है व्यापारी कुनती मिलेगी विशिष्ट व्यक्ती से मुलाकात मन को प्रसंद करेगी संतान का सुख मिलेगा मातापिता के स्वास्त में लाब होगा मीन लोग आप पर बहुत विश्वास रखते हैं उनके विश्वास पर आप कायम रहें आर्थिक लाब आज हो सकता है नौकरी छोड़ने का मन आप बना चुके हैं समय साधारण है